बॉलीवुड के हास्य अभिनेता sunder को कौन नहीं जानता। दर्शकों को हंसाने गुदगुदाने में सिद्ध हस्त कलाकार sunder का जन्म 14 मार्च 1908 को लाहौर में हुआ था। फिल्मों का आकर्षण उन्हें मुंबई ले आया और फिल्म इंपीरियल मेल से अपना फिल्मी सफर शुरू कर दिया। इसके बाद अलबेला, सोलवां साल, उपकार, आई मिलन की बेला, फूल और पत्थर, आया सावन झूम के, आन मिलो सजना, गोरा और काला और पड़ोसन। इन फिल्मों में sunder का हास्य अभिनय शानदार और जानदार रहा है। sunder एक्टर के साथ गायक भी थे, ये बात बहुत कम लोगों को पता है। फिल्म लाल किला, चांदनी चौक और मस्ताना, इन तीन फिल्मों में sunder की आवाज में गाने रिकॉर्ड किए गए हैं। उनके आवाज और गानों को दर्शकों ने बहुत पसंद भी किया है। राकेश रोशन और रेखा की फिल्म बहुरानी उनकी आखिरी फिल्म थी। 400 फिल्मों में अभिनय करने वाले sunder को हिंदी सिनेमा ने उचित सम्मान नहीं दिया।